आप सभी का स्वागत है। और देखिए, अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह Bank Nifty का चार्ट ओपन किया है। Bank Nifty के चार्ट को अगर आप देखोगे तो ऊपर के लेवल से आज के दिन आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। जैसे कि मैंने कल भी आपको चार्ट में पब्लिश किया था कि जो हमारा व्यू है वो कहीं ना कहीं मार्केट में एक सेलिंग का व्यू है। अब सवाल आता है कि कल के दिन हम कैसे काम कर सकते हैं, उसके पीछे का क्या लॉजिक होने वाला है, कॉल और पुट कहाँ पर बाइंग करना चाहिए, उसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो बड़े चार्ट पर बड़े पैटर्नों के बारे में बात करेंगे। तो इस जगह अगर आप देखोगे तो बड़े चार्ट पे बड़े पैटर्न आपको दिखाई दे रहे हैं। देखिए, आपको ये समझ में आना चाहिए कि कब हमको बुलिश होना है और कब हमको बेरिश होना है। ठीक है, मार्केट में जब सभी लोग इस जगह बुलिश की बात करते हैं तो उसी जगह आपको समझना होना चाहिए कि मार्केट में सभी लोग बुलिश की क्यों बात कर रहे हैं और आपको अलग क्या करना है। तो यहाँ पे देखिए, आप आज का देखिए ये तीनों जो कैंडल आपको दिखाई दे रहा है ना, देखिए जो फर्स्ट नंबर का कैंडल है, ये आपका सेकंड नंबर का कैंडल है और ये आपका थर्ड नंबर का कैंडल है। तीनों कैंडल अगर आप देखो तो किस टाइप का बना है। पहले कैंडल में क्या दिखाई दे रहा है, बॉडी दिखाई दे रही है। बॉडी के बाद एक नीचे की साइड आपको बिग दिखाई दे रही है, इसकी जो ओपनिंग और इसका जो हाई है वो सेम है। ठीक है, दूसरा कैंडल आपको क्या दिखाई दे रहा है, दूसरा कैंडल इससे बड़ा है, इससे बड़ा है। ठीक है, यानी मार्केट नीचे की साइड गया और ऊपर की साइड, इसने हाई ऊपर की साइड मारा है और लो नीचे की साइड मारा है। थर्ड कैंडल में क्या दिखाई दे रहा है कि थर्ड कैंडल में देखिए, ये आपका जो कैंडल बना है इसका जो हाई है वो इसकी क्लोजिंग तक है, इसका जो हाई है वो इसकी क्लोजिंग तक है। ठीक है, ऊपर यानी इसके क्लोजिंग के हाई तक जो गया है। ठीक है, इस जगह मैं आपको बता देता हूँ ये कहाँ तक गया है, इसके हाई तक ये आपका क्लोजिंग वाला पॉइंट है। ठीक है, ये आपका इस जगह मैं आपको दिखाता हूँ, ये आपका क्लोजिंग वाला पॉइंट है। और नीचे की साइड अगर आप देखोगे तो इसका जो लो वाला पॉइंट है कहाँ तक है, इसके ओपनिंग तक, ये ओपनिंग तक, यानी मार्केट इसके ओपनिंग तक गया था नीचे। ठीक है, और ऊपर कहाँ तक गया था, क्लोजिंग तक गया था। ठीक है, यानी मार्केट में एक सेलिंग का पॉइंट आपको बनते हुए दिखाई दे रहा था और वही चीज़ हमने इस जगह पकड़ते हुए दिखाई दी। अब देखिए मार्केट में तेज़ी या मंदी कैसे आ सकती है, तो इसमें दो चीज़ें आपको फैक्ट करना पड़ेगा कि मार्केट में जो तेज़ी थी वो जे वाली कैंडल की थी जिसकी वजह से तेज़ी आनी थी, और अगर आप इन दोनों कैंडल को देखोगे तो यहाँ पे जो बेरिश पॉइंट आपको दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, जो बेरिश पॉइंट दिखाई दे रहे हैं क्योंकि मार्केट ने इसके लो को नीचे की साइड ब्रेक नहीं किया है। ठीक है, अब मार्केट क्या करेगा कि अगर जो इसको नीचे के लो को ब्रेक कर देता है तो एक आपको पैनिक देखने को मिल सकता है, और जो पैनिक होगा वो कहीं ना कहीं हज़ार से लेके इस जगह देखिए हज़ार पॉइंटों से लेके आपको कहीं ना कहीं देखिए इस जगह बारह सौ पॉइंटों तक आपको पैनिक देखने को मिल सकता है।
अब ऐसा क्यों, इसके बारे में अपन बात कर लेते हैं। उससे मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज का वीडियो का लाइक एम है एक हज़ार लाइकों का। अब की बार मुझे लगता है कि आप पूरा कर ही दोगे। और अगर आपने अभी तक हमारे Telegram चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। जो मेरा व्यू था वो इस जगह मैंने पब्लिश कर दिया था आप सभी को, और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हमको देखने को मिला। तो फ्री Telegram चैनल है, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और अगर आपको बिल्कुल फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन करना है तो उसके लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि सबसे पहला ट्रेड हम किस बेसिस पे ले सकते हैं। तो उससे पहले देखिए आपको दो चीज़ें इस जगह समझना होगा कि मार्केट अगर आप देखोगे तो ऊपर के लेवल पे देखिए, जो मार्केट ने दो बार इस जगह क्या लिया था, दो बार रजिस्टर लिया था। किस प्राइस पे लिया था? अब मैं हमेशा बोलता हूँ कि वीडियो बिल्कुल पूरा देखो, समझो, ये वीडियो आपके लिए है। अगर मैं इसको समय दे रहा हूँ वीडियो बनाने के लिए, अगर मैं समय दे रहा हूँ 10 से 15 मिनट में दे रहा हूँ, तो आपको भी समय देना चाहिए मार्केट को सीखने के लिए। अब ऊपर की साइड क्या रजिस्टेंस था, इस जगह पंद्रह चार सौ के समथिंग का एक रजिस्टेंस था, ठीक है। ये हमारा रजिस्टेंस पॉइंट था जिस पे मार्केट एक बार और दो बार आता हुआ दिखाई दिया, यानी मार्केट इसके ऊपर नहीं गया था। और कहीं ना कहीं मैंने आपको बोला भी था कि ऊपर के लेवल पे हम पीई बाइंग करने की कोशिश करेंगे, जो कि 80% हम ऊपर की साइड पीई ही बाइंग करेंगे। ऊपर की साइड अगर हमको ब्रेकआउट मिलता है तो इस जगह हमारा जो 20% है वो हम सीई बाइंग करेंगे, यानी हम कहीं ना कहीं इस जगह पीई बाइंग करने के लिए तैयार थे। अब देखिए अब हमको कैसे मूव देखने को मिलेगा। अब इसमें नीचे की साइड जो लेवल हमको दिखाई दे रहा है ये एक साइकोलॉजी लेवल है जो कि आपका पैंतीस हज़ार का लेवल है, ठीक है। अब इसका जो पैंतीस हज़ार वाला लेवल है, और इसके पहले भी अगर आप देखो तो यहाँ पे क्या दिखाई दिया था, ये पैंतीस हज़ार पर सपोर्ट लेते हुए दिखाई दे रहा था, ठीक है। तो हम नेक्स्ट रेट कैसे ले सकते हैं कि अब की बार हम सीधे डायरेक्ट सेलिंग नहीं करेंगे। मार्केट एक जगह आएगा, थोड़ा कंसोलेट करेगा, इस जगह कंसोलेट करने दीजिए कल के दिन, कल के दिन कंसोलेट करने दीजिए, फिर उसके बाद ये पैंतीस हज़ार को ब्रेक करेगा ना, जब हम इसके नीचे पीई बाइंग करके चल सकते हैं। यानी हमको अब डायरेक्ट सेलिंग नहीं करना है, अब हमको इसके कंसोलेट करना है और कंसोलेट करने के बाद ही हम इस जगह पीई बाइंग करेंगे, ठीक है। फिर हमारा देखिए टारगेट क्या होगा, तो पहले टारगेट की हम बात कर लेते हैं। इस जगह पहला टारगेट आपका इस जगह चौंतीस हज़ार नौ सौ का देखने को मिलेगा। दूसरे टारगेट की बात करें तो इस जगह चौंतीस हज़ार आठ सौ का देखने को मिलेगा। और लास्ट टारगेट की बात करें तो इस जगह लास्ट टारगेट आपका चौंतीस हज़ार सात सौ का देखने को मिलेगा। यानी हर सौ सौ पॉइंटों पे आपको इस जगह टारगेट देखने को मिलेंगे। लेकिन चीज़ आपको यही समझना है कि पैंतीस हज़ार के नीचे जाने पर ही हम सेलिंग कर सकते हैं। यानी जो मार्केट में जो कैंडल आपका बनेगा, इस जगह जो कैंडल आपका बनेगा रेड कैंडल बनना चाहिए, ठीक है। जो कैंडल आपका बनेगा वो रेड कैंडल बनना चाहिए। ओपनिंग आपका ऊपर की साइड, लेकिन क्लोजिंग इसके नीचे देना चाहिए। मार्केट आपका माइनस में क्लोजिंग देना चाहिए। देखिए अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह ऑप्शन चेन ओपन किया है, जो कि Bank Nifty का ऑप्शन चेन आपको देखने को मिलता है, चौदह जून का ऑप्शन चेन आपको देखने को मिलता है, और आज के दिन बारह जून है, यानी कल का दिन आपका बीच में है। अब इसमें देखिए दो चीज़ें मैं आपको इस जगह डेटा में बताना चाहूँगा कि सबसे पहला डेटा अगर आपको देखने को मिलेगा, आज के दिन मार्केट में गिरावट देखने को मिली तो ग्यारह लाख चवालीस हज़ार के समथिंग का इस जगह आपको ओ आई दिखाई दे रहा है, ठीक है। यानी मार्केट ने इस जगह और ख़रीदारी की है गिरते हुए मार्केट में।
और उसी जगह अगर हम बात करें पुट में तो यहाँ पे दस लाख पच्चीस हज़ार के आसपास का आपको यहाँ पे पुट में दिखाई दे रहा है। यानी मार्केट में जब गिरावट हुई तो कहीं ना कहीं लोगों को अच्छा खासा प्रॉफिट होते हुए दिखाई दिया पुट के अंदर। देखिए सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस क्या निकल के आते हैं, तो जैसे कि हमने बात किया था कि मार्केट में देखिए ऊपर का जो लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा आप ये ये समझ सकते हो कि जो आपका पैंतीस हज़ार चार सौ वाला लेवल है ना और पैंतीस हज़ार पाँच सौ वाला, जी दो सौ सौ पॉइंटों की जो आपको एक रेंज आपको ऊपर की साइड निकल के आती है जी एक बड़े रेजिस्टेंट पे है। और बड़े रेजिस्टेंट पे देखिए एक चीज़ और मैं क्लियर करना चाहूँगा कि यहाँ पे अगर आपका पैंतीस हज़ार पाँच सौ का लेवल है, ठीक है, इस ये लेवल है, आपने इस जगह सीई बाइंग करके रखा है, ठीक है, सीई बाइंग करके रखा है, मार्केट नीचे की साइड आया है, ठीक है, कितना पॉइंट अभी आया है इस जगह 450 पॉइंट आपका नीचे आया है और मार्केट में आपको क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, ठीक है, और आपने इस जगह क्वांटिटी बाइंग करके रखी है, ठीक है। अब मार्केट जब नीचे की साइड है आपका पैंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार पचास के समथिंग है, 450 पॉइंट आपका नीचे, अगर ये मार्केट कल बाउंस बैक भी देता है ना तो आपको जो लॉस हो रहा है वो आप निकलने की कोशिश करोगे, तो यानी ये एक रेजिस्टेंस का काम करेगा आपका 35,500 का, ठीक है। अब नीचे की साइड तो देखिए एक साइकोलॉजी लेवल है जो कि आपका 35,000 का समथिंग है, तो हमको जो सेलिंग ही देखने को मिलेगी वो कहाँ पे देखने को मिलेगी, आपका 35,000 के नीचे सेलिंग देखने को मिलेगी। यानी जब तक ये इसके नीचे नहीं जाता ना आपको न्यू सेलिंग नहीं करना है, इसको नीचे जाने दीजिए, इसके इसके नीचे जाएगा ना जब भी हम नई पोजीशन इसके अंदर बना सकते हैं। देखिए अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह फाइव मिनट का चार्ट ओपन किया है, ठीक है। इसमें देखिए दो चीज़ें मैं आपको समझाना चाहूँगा कि सबसे पहले तो देखिए एक हैंड एंड शोल्डर पैटर्न इसके अंदर बनता हुआ दिखाई दे रहा है आपको, यानी अगर आप नीचे से लेवल में अगर आप देखो तो देखिए इसमें एक आपको ये आपको शोल्डर दिखाई दे रहा है इस जगह, ये आपको शोल्डर देखने को मिला और ये आपको हेड देखने को मिला। फिर मार्केट आपका नीचे की साइड आपको आता हुआ दिखाई दिया और नीचे की साइड भी अगर आप देखोगे तो ये लाइट शोल्डर देखने को मिला और देखिए ये गिरावट आपको देखने को मिली, ठीक है, इस टाइप का पैटर्न। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अगर मार्केट आपका कल के दिन देखिए ऊपर की साइड ओपनिंग दे देता है, देखिए मैंने आपसे क्या बोला, अगर कल के दिन आपका मार्केट ऊपर की साइड ओपनिंग दे देता है इस लेवल के आसपास तो आपको यहाँ पे फंसना नहीं है, ठीक है, क्योंकि मार्केट आपका बाउंस बैक अगर देता भी है 35,500 के समथिंग और आपको इस जगह मिलता भी है तो ये लेवल काफ़ी सही लेवल होगा आपको सेलिंग करने के लिए। अगर आप मेरे से पूछोगे कि भाई इस लेवल पे मार्केट मिलता है तो मैं क्या बाइंग करने के लिए इस जगह बाइंग करूँगा, मैं कहीं ना कहीं इस जगह पीई ही बाइंग करूँगा अगर मार्केट मुझे ऊपर के लेवल पे मिलता है तो। क्योंकि देखिए ऊपर के लेवल पे अगर आप देखो ना तो यहाँ पे देखिए आप मेरे से पूछोगे तो यहाँ पे मैं पीई बाइंग करने के लिए मैं इस जगह सत्तर परसेंट तैयार रहूँगा अगर मुझे इस लेवल पे मिलता है, और मैं इस जगह तीस परसेंट ही मुझे लगता है कि तीस परसेंट ही मैं ज़्यादा दे रहा हूँ इसको, तीस परसेंट ही मैं इस जगह सीई बाइंग करने के लिए तैयार हूँगा।
तो अगर मार्केट आपको ऊपर की साइड पैंतीस हज़ार पाँच सौ के समथिंग मिलता है और थोड़ा कंसोलेट करता है जो ऊपर की साइड, तो कंसोलेट करने के बाद आप इसमें पीई की पोजीशन बना सकते हो, ठीक है। इस जगह यानी मैं इस जगह आपको बता देता हूँ कि पैंतीस हज़ार पाँच सौ के आसपास मार्केट मिलता है तो इस लेवल पे हम पीई बाइंग करने की कोशिश करेंगे। बाउंस बैक में देखिए आपको फंसना नहीं है, क्योंकि मार्केट देखिए ऊपर की साइड जो आपके एफ आई एस हैं, जो आपके देखिए डी आई एस हैं, वो मार्केट में ऊपर की साइड सेलिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो मुझे समझ में नहीं आता कि आप लोग कौन हैं, आप क्यों बाइंग करते हो। जब जब बड़े इन्वेस्टर बड़े इन्वेस्टर देखिए ऊपर की साइड सेलिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं तो हमको भी कहीं ना कहीं उस डेटा का इस जगह देखना पड़ेगा, ठीक है। तो थोड़ा कंसोलेट करेगा मार्केट, कंसोलेट करने के बाद अगर ये नीचे की साइड जाता है अपने लो पे, तो इस जगह हम सेलिंग कर सकते हैं। अब सवाल आता है कि टारगेट क्या होगा। तो टारगेट देखिए मैं इस जगह लिखना चाहूँगा कि सबसे पहला जो आपको टारगेट देखने को मिलेगा वो इस जगह मैं आपको लिखना चाहूँगा पैंतीस हज़ार चार सौ का, ये आपका पहला टारगेट होगा। दूसरे टारगेट की बात करें तो पैंतीस हज़ार तीन सौ रुपये का आपका दूसरा टारगेट होगा और लास्ट टारगेट आपका बड़ा होगा पैंतीस हज़ार सौ रुपये के समथिंग का। यानी टोटल जो टारगेट हमको देखने को मिलेंगे वो 400 पॉइंटों के टारगेट देखने को मिलेंगे अगर मार्केट आपको ऊपर की साइड मिलता है तो। काफ़ी लोगों का एक और सवाल आता है कि सर अगर मार्केट में एक जगह गिरावट हमको देखने को मिलती है तो गिरावट में हमको किस लेवल पर बाइंग करना चाहिए। तो एक चीज़ देखिए मैं आपको यहाँ पे बिल्कुल क्लियर और बिल्कुल साफ बताना चाहूँगा कि नीचे की साइड अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए आपको देखने को मिलेगा कि जे वाला जो गैप है, देखिए इसके अंदर जो गैप आपको दिखाई दे रहा है, इस गैप को मार्केट कहीं ना कहीं फिल करने के लिए तैयार हो रहा है, ठीक है। और मार्केट देखिए मैं नीचे की साइड जो कंफर्टेबल हूँ वो किस लेवल पर कंफर्टेबल हूँ, इस जगह चौंतीस हज़ार तीन सौ पैंतीस पे ही मैं कंफर्टेबल हूँ नीचे की साइड बाइंग करने के लिए। क्योंकि देखिए हम नीचे की साइड ही इस जगह कंफर्टेबल हैं, क्योंकि मार्केट में इस लेवल पे आपको कहीं ना कहीं एक सपोर्ट देखने को मिलता है और जो आपका गैप है वो भी आपका कहीं ना कहीं फिल हो जाएगा, ठीक है। यानी अगर मार्केट देखिए इस लेवल को नीचे की साइड ब्रेक करता है, जो कि आप तीन दिन से देखोगे, जब पहला सपोर्ट था जो मार्केट ने आज लिया, इस जगह आप देखोगे तो यहाँ पे भी दो लिया है और इस जगह भी तीन लिया है। यानी तीन दिन से जो मार्केट एक लेवल को सपोर्ट ले रहा है जो कि आपका पैंतीस हज़ार का सपोर्ट है। अगर ये मार्केट पैंतीस हज़ार के सपोर्ट को ब्रेक करता है, तो अगर देखिए मार्केट नीचे की साइड इसको ब्रेक करता है, जो कि मैंने आपको लेवल बताया था पैंतीस हज़ार को ब्रेक करता है, तो जो आपको सेलिंग देखने को मिलेगी वो 600 से लेके आपको 700 पॉइंटों की देखने को मिलेगी। और इसमें जो इतना डिफरेंस आपको दिखाई दे रहा है वो गैप का डिफरेंस दिखाई दे रहा है। तो अगर गैप के डिफरेंस को हमको इस जगह कंप्लीट करना पड़ेगा तो नीचे के लेवल पे हम सीई बाइंग करके चल सकते हैं। बस कंडीशन इतना होगा कि मार्केट इस लेवल के नीचे नहीं जाना चाहिए, यानी इसके नीचे नहीं जाना चाहिए, तो हम इस जगह सीई बाइंग करके चल सकते हैं। और फिर हमारा देखिए इसमें टारगेट क्या होगा वो मैं आपको बता देता हूँ। तो मार्केट में सबसे पहला जो टारगेट आपको देखने को मिलेगा वो इस जगह चौंतीस हज़ार चौंतीस हज़ार चार सौ का पहले आपका टारगेट देखने को मिलेगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टारगेट है, आपको याद होगा। दूसरा टारगेट जो आपको देखने को मिलेगा वो चौंतीस हज़ार पाँच सौ का, और लास्ट टारगेट जो आपको देखने को मिलेगा वो इस जगह चौंतीस हज़ार छः सौ के समथिंग का।
बाकी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।